Advantages of large classes. आमतौर पर लार्ज क्लास को एक मसला तसव्वुर किया जाता है और ये देखा जाता है कि जहाँ लार्ज क्लास होगी, जहाँ एक बड़ी क्लास होगी, वहाँ पर उतने ही ज़्यादा मसाइल होंगे। हर वक्त ये बात जो है वो ठीक नहीं होती, क्योंकि लार्ज क्लास के बहरहाल कुछ फ़वाइद भी हैं। आइए देखते हैं वो क्या फ़वाइद हैं। सबसे पहले तो जाहिर है कि जब एक बड़ी क्लास होगी उसमें स्टूडेंट नंबर ज़्यादा होगा और वहाँ स्टूडेंट्स का आपस में इंटरेक्शन जो है वो बहरहाल ज़्यादा होगा। क्योंकि क्लास साइज बड़ा है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बड़ा है, there will be more interaction among students. So there will be all kinds of interaction and there is a possibility that students may learn from each other because of this interaction. Interpersonal relations जो हैं वो बेहतर होंगे क्योंकि एक मुस्तकिल राब्ता है स्टूडेंट्स का स्टूडेंट्स के साथ because of the bigger class size. So in a large class, one of the advantages is that the students, they get to interact more with each other. और तालीम का एक बहुत अहम हिस्सा जो है वो इंटरेक्शन भी है और इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स हैं, जिसकी हमने हावर्ड गार्डनर की थ्योरी के एतबार से पहले भी बात की थी, and it is a very important skill to develop. So this is one advantage of being in a large class. इसके अलावा जब एक बड़े बड़ी साइज की क्लास है तो उसमें हर तरह के स्टूडेंट्स होते हैं। उसमें ब्राइट स्टूडेंट्स भी होते हैं जिनको हम स्टार परफॉर्मर्स कहते हैं, एक एवरेज दर्जे के स्टूडेंट्स भी होते हैं और इसके अलावा जो है वो low level perform low performing students भी होते हैं। ऐसे स्टूडेंट्स जो कमज़ोर हैं, जो तालीमी एतबार से कमज़ोर हैं। So it is a heterogeneous group जिसमें तमाम तरह के जो हैं स्टूडेंट्स हैं वो शामिल हैं। इसमें अगेन जिस चीज़ की एक साउंड पॉसिबिलिटी है वो ये है that the more proficient students will help the less proficient students. So there will be interaction again and the more able students will guide the less able students. So there will be a very healthy interaction and this is a sound possibility in a large class. ये इंटरेक्शन ऐसा होगा जिसमें जो कमज़ोर तालिब इल्म हैं वो जो अच्छे तालिब इल्म हैं, जो ब्राइट परफॉर्मर्स हैं, उनसे इस्तिफादा कर सकते हैं। तो इस चीज़ का एहतमाल काफ़ी होता है। टीचर के लिए भी जो एक लार्ज क्लास है वो चैलेंज तो होता है, मगर इसके साथ साथ अगर टीचर लार्ज क्लास को सीरियसली पढ़ाना चाहे और उससे कुछ सीखना चाहे तो उसकी एक नेचुरल प्रोफेशनल डेवलपमेंट होती है, क्योंकि एक बड़ी क्लास में जो उस्ताद है वो एक मुस्तकिल कोशिश कर रहा होता है या कर रही होती है कि वो ऐसी टेक्निक्स का इस्तेमाल करे जिससे स्टूडेंट्स जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तफ़ीद हों। तो उस स्ट्रगलिंग प्रोसेस में the teacher learns, the teacher learns those coping strategies which are important in a large class.
तो टीचर जो है वो बगैर किसी फॉर्मल प्रोफेशनल डेवलपमेंट के एक नेचुरल प्रोफेशनल डेवलपमेंट जो है वो उसकी हो रही होती है, because a good teacher should always reflect, a good teacher should always reflect on his or her actions, और उससे जो है वो सीखने के ज़्यादा मौके मिलते हैं। तो इसमें एक अच्छी जो है वो बात यह है कि सीखने की बहुत गुंजाइश होती है, और आपने अगर एक लार्ज क्लास को ही पढ़ाना है तो फिर आपके लिए ये नागुज़ीर है कि आप वहाँ पर सीखें और अपने आप को वहाँ पर एक मुस्तकिल तौर पर अपने आप को मनवाएं। तो इसके लिए जो है वो आप मुख्तलिफ तरीके बरूए कार लाते हैं, उसके लिए आप मुख्तलिफ स्ट्रैटेजीज़ का इस्तेमाल करते हुए जो हैं वो स्टूडेंट्स को बेहतर तरीके से पढ़ाते हैं। So this is a very important and interesting concept. इसके अलावा जो है वो पीयर टीचिंग का कॉन्सेप्ट है कि जाहिर है कि टीचर जो है he or she is not the only pedagogue in the class, जिसका मतलब ये है कि टीचर जो है वो खुद ही तमाम तर टीचिंग का जो जिम्मेदारी है उसने नहीं उठाई हुई, क्योंकि जो बेहतर स्टूडेंट्स हैं, जो ब्राइट स्टूडेंट्स हैं, वो भी जो हैं उनको जिम्मेदारी दी जा सकती है कि वो जो है लेस एबल स्टूडेंट्स की मदद करें, उनको सिखाएं, ताकि जो टीचर है उसका बोझ थोड़ा सा कम हो सके। सो, जो लार्ज क्लास है ये ना समझिए कि उसमें सिर्फ मसाइल ही हैं, उसके थोड़े फ़वाइद भी हैं जिनको ज़रूर सामने रखना चाहिए, क्योंकि बाज़ हालात में जो लार्ज क्लास है दैट इज़ इनएविटेबल, वो जो है होती है और आप उसके बारे में कुछ कर नहीं सकते, specially when you are struggling with big student numbers. वहाँ पर लार्ज क्लास होना लाजिम है और टीचर का उसको पढ़ाना लाजिम है। तो फिर टीचर को ऐसी स्ट्रेटजीज जो हैं वो ज़रूर सामने रखनी चाहिए जिनसे जो लार्ज क्लास है वो एक बेहतर तरीके से पढ़ाई जा सकती है।